केमिकल कायटी चैप्टर हमारा चल रहा था बच्चो, आज हम इसमें शुरू करने जा रहे हैं, कॉलिजन थियरी, कॉलिजन थियरी देखो क्या होता है, कॉलिजन थियरी में हम बेसिकली, theoretically, rate को लाने का प्रयास करते हैं, rate of reaction तुम देखे हो के शुरू में, कि वो experimentally आता है, क्योंकि order वगर experimentally आता है, यहाँ पर हम rate of reaction को one of the few methods है, जिसके सारे हम rate of reaction को theoretically लाना चाहते हैं, आता नहीं है, लेकिन उसके बहुत ही close आ जाता है, ठीक है, तो देखो, इसमें होता क्या है, collision theory में, तो एदम बिल्कुल basic level पर इसमें हम बात करते हैं, कि molecule आया और आपस में टकराया, तो molecule आपस में टकराकर अगर product देगा, तो जितना ज्यादा molecule आपस में टकराकर product देगा, reaction का rate उतना ही ज्यादा होगा, तो सबसे पहले इसके बारे में लिख लो, collision theory is used to determine rate of reaction theoretically, ठीक है बचो, माल बें एक reaction हो रहा है, सबोच करो A और B है, वापस में reaction करके product बनाता है, ठीक है, for example, hydrogen और iodine आपस में reaction करके 2HI बना रहा है, तो एक बार बताओ, ये product कब बनेगा, जब एक ही कमरे में hydrogen भी है, iodine भी है, जब hydrogen का molecule hydrogen का molecule से टकराएगा, तब तो product नहीं बनने वाला है, iodine का molecule भी iodine का molecule से टकराएगा, तो भी product नहीं बनने वाला है, product कब बनेगा, जब hydrogen का molecule iodine का molecule से टकराएगा, तो unit time में, ध्यान से समझना, unit time में hydrogen और iodine के बीच में जितना टकर हो रहा है, क्या वहीं से हमें rate मिलेगा, unit time में hydrogen iodine के बीच में, माल लो, for the time being ये माल लो, कि hydrogen iodine के बीच में जितना टकर होता है, सब में product मिल जाता है, ऐसा होता नहीं है, जो molecule का energy बहुत ही कम है, वो तुमको product नहीं देगा, हमारा जो भी hydrogen और iodine है, यह दूसरे को remove कर रहा है, कोई न कोई kinetic energy से, जब वो बहुत ही करीब आएगा, तो वो kinetic energy potential energy में convert होना शुरू हो गया, और यह potential energy में convert हो रहा है, उससे, जो potential energy में increment आएगा, वो increment activation energy एक टर्म होता है, बात में बताएंगे, अगर वो activation energy से ज़्यादा का increment आगया, तब वो product देगा, otherwise वो product देने वाला नहीं है, कहने का मतलब कि molecule का जो kinetic energy है, molecule का जो kinetic energy है वो कम से कम activation energy के बराबर होना चाहिए तब ही वो product देगा otherwise वो product देने वाला नहीं है ठीक है तो देखो अभी के लिए हम माल लिए कि जितना भी टककर हो रहा है सब में हमको product मिल रहा है फिलाहल के लिए हम यह माल लिए तो हम यह बोल सकते है कि जो हमारा rate है जो हमारा rate है उसका जो maximum value होगा तो जो maximum value होगा वो ZAB के बराबर होगा जहाँ पर ZAB क्या है तो Z होता है कितना number of collision हो रहा है per unit time, per unit volume और A भी जो लिखा हुआ है और A और B के बीच के collision के लिए लिखा हुआ है total number of collisions per unit time per unit volume between A and B ठीक है बच्चो तो देखो सारे collision में तो product मिलेगा नहीं इसलिए हम इसको बराबर किये है maximum rate के बराबर maximum rate यानि कि हर collision product अगर में जाए तब यहां से जो rate आएगा वो maximum के बराबर हो जाएगा ठीक है लेकिन अगर हम rate बराबर लिखे अगर हम rate बराबर लिखे तब क्या लिखोगे तो rate बराबर लिखोगे Z A B तो लिखोगे ही हम इसको multiply कर देंगे एक factor से ठीक है यह कौन सा factor है तो माल लोगी total number of collision 1000 हो रहा है और 1000 collision में मात्र 25% molecule ही ऐसा है जिसके पास sufficient energy है product को बनाने का तो यह वही factor है यह 25% है यानि कि यह वड़ा 4 है यह वो factor है जो बताता है हमारा यह यह वो factor है जो बताता है कि कितने molecule का kinetic energy activation energy से जाता है कितने molecule का kinetic energy activation energy से जाता है तो एक काम कर रहा है हम F को लिख देते हैं उसके बाद F को detail में भी देखेंगे ZAB का formula तुमको पढ़ना नहीं है in fact इसका कोई formula तुमको नहीं पढ़ना है तो यह वास समझने यह पूरा कपुरत theoretical concept है इसको समझ लेना अच्छास है और फिर भी हम सबका formula तुमको बता ही देंगे ठीक है तो दो को ZAB होता क्या है ZAB कराबर होता है ZAB क्या बता है total number of collision per unit time per unit volume between A and B तो इसका formula होता है π.sigma AB square sigma क्या है तो sigma हमारा collision diameter होता है collision diameter अगर container में एक ही तरह का molecule होता है तो sigma 2R के बराबर हो जाता है 2R दो molecule जब तकराता है तो दोनों के center के बिश का distance लेकिन यहाँ पे A और B है तो जब A और B तकराएगा तो center के बिश का distance हो जाएगा radius of R जो radius of B यादि कि अगर hydrogen और hydrogen तकरा रहा है तो sigma A भी जो है वो A का radius प्लस B का radius के बराबर है ठीक है यहाँ तक समझना है और भी समेटर होता है और क्या होता है गैसेश्टेट चेप्टर में average velocity पड़े होगे 8RT by π.m का root चाए 8KT by π.m का root तुम पड़े होगे लेकिन दिक्कत यहाँ पर क्या है कि 8RT by π.m में जो molar mass होता है molar mass A का ले या B का ले है हाँ पर तो हम यह करते क्या है कि ना A का लेते हैं ना B का लेते हैं बलकि उसके जगा पर हम एक reduced mass नाम का एक term लेते हैं तो U average को मैं ऐसे लिख रहे है U average relative अब जो इसका value put करेंगे बुक में देखोगे तो इसी के उपर में एक bar देदेगा बार का मतलब हो जाता है relative ठीक है और इसमें multiply हो जाता है A ने स्टार A into A ने स्टार B से ध्यान रहे यह बिल्कुल भी तुमको रटना नहीं है gaseous state में भी एक collision theory आया था तो उस collision theory में इस चीश को derive करा जाता है ठीक है तो वहाँ से अगर revise कर लोगे तो तुमको वहाँ पे actually same molecule के derive कर जाता है यह अलग-अलग molecule के लिए है ठीक है तो वहाँ से relate करोगे तो तुमको बहुत ही आसानी से समझने आ जाएगा ठीक है तो हम सारा term लिख देते हैं तो मुहाँ से revise कर ले न तो u average relative इसको तुम क्या लिखोगे तो इसे जो हम दिखेंगे तो यह बन जाएगा पाई सिग्मा एवी का square इसे क्या लिखेंगे हम अंडर रूट 8 kt जहांपे k बोल्ड्समें कॉंस्टेंट है यह small m, ठीक है तो यह small m molar mass से related होता था यह small m होगा mass of one molecule उपर में capital R लिखोगे तो नीचे में capital M लिखना पड़ेगा लेकिन हम यहाँ पे small m नहीं लिखके हम यहाँ पे reduced mass लिखते हैं तो reduced mass अगर यहाँ पे लिखोगे इसको हटा आयते हैं और यहाँ पे हम लिख रहे हैं एक πाई भी होता है यह साथ में पाई के साथ हम लिख रहे हैं मू M ठीक है जहाँ पे मू M क्या होता है मू M हो जाता है reduced mass और यह कैसे निकलता है तो यह बराबर होता है M1 M2 divided by M1 प्लस M2 निकालने का तरीका M1 हो गया वैसे एक molecule का mass है लेकिन रेशियो में है तो तुम molar mass भी ले सकते हो M1 हो गया molar mass A का M2 हो गया molar mass P का M1 हो गया molar mass A का M2 हो गया molar mass P का तो यहाँ से निकल जाता है और यह Na star और NVA star क्या है Na star into NVA star तो यह है number of molecules of A per unit volume और यह है number of molecules of B per unit volume तो यह ZAB का इतना बड़ा formula आता है तुमको इसे कोई मतलब नहीं है सीधे याद रखना ZAB हो गया total number of collision लेकिन उन सारे collision प्रोड़क्ट हमको नहीं मिलेगा उन सारे collision के उसी factor में हमको product मिलेगा जिसका energy activation नहीं से ज़्यादा है तो उसके लिए इस fraction से गुना कर दिए इस fraction का value क्या होता है यह हमारे ले important ठीक है इतना बड़ा नोट करो तो बचो rate बड़ाब अभी क्या है rate बड़ाबर आया total number of collision between A and B into fraction F जहांपे F क्या है fraction of total number of effective collision effective collision का मतलब हुआ वैसा collision जिसमें आमारा product बन रहा है चाहे इसी को और क्या बोल सकते हो fraction of total number of molecules which have energy in excess of activation energy ये ठीक है देको हम ये नहीं बोल रहा है कि which have energy more than ये है हम बोल रहा है in excess of ये in excess of ये का मतलब हुआ energy जो है जितना है उतना तो है ही जब वो product बनाने जाएगा तो अपने energy को बढ़ाएगा पोडेसल energy बढ़ता है काइंटिक पोडेसल में कनवाट होता है तो उस समय उसके जो भी कमरे में reactant है और reactant का average energy आ रहा है तस लेकिन product तभी बनेगा जब उसको 15 energy मिल जाए जैसे अभी देखो example क्या था hydrogen और iodine का H2 plus I2 बराबर 2HI अब इसको समझना अच्छे से मालनों यह energy है वैसे वास्तों में potential energy होता है लेकिन अगर potential energy बढ़ रहा है तो total energy ही बढ़ेगा temperature देखो हम reaction कराने के लिए temperature देते है temperature के देने से काइंटिक energy बढ़ता है काइंटिक energy में जो increment आया वह convert होता है potential में और वह potential में जो convert होता है तो अगर वह activation energy को cross कर जाएगा तो मारा product बन जाएगा ठीक है तो यहां से समझना मालनों कि हमारा reactant यहां पे रहा है इस energy पे रहा है यह reactant रहा है ठीक है जब तक नई आएगा तो energy इसका बढ़ना शुरूण हो और बढ़ेगा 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 बढ़एगा बढ़ते ऑ thriving कि एक समय आएगा कि सार्व मोका तूट गया अब जब निया बाउन सुरूण होगा तो इसका energy रिलीज होगा, रिलीज होते, होते, होते नीचे चला गया, हमारा यह प्रोडक्ट बना लिया, तो ध्याब से देखो क्या होगा, यह energy था reactant का, यह energy है product का, लेकिन reactant product में convert होने से पहले, इस top तक गया, इस maxima तक गया, यानि कि energy यहां तक जब तक नहीं आएगा, तक तक product ब forward direction का जो product बना वो backward भी आ सकता है जब वो backward आएगा तो हम multi direction से activation energy को देखेंगे लेकिन इसको हम detail में थोड़ी देर में देखेंगे इसलिए इसके बारे में अब यह मुतना बात नहीं कर रहे है ठीक है तुम हमारे level में तुम जितना भी book देखोगे उसमें यह reaction coordinate है कैसे reaction आगे proceed कर रहा हमारे level पे तुम जितना भी book देखोगे सब में y axis पे तुमको energy ही मिलेगा लेकिन higher level पे जाओगे तो यहाँ पे energy नहीं तुमको potential energy मिलेगा sense दोनों का same ही रहता है लेकिन reality में जो energy increase करता है reaction के time में जब reaction होने वाला रहता है है ना देखो किसी भी system में मातर दो तराग energy होता है एक kinetic और एक potential बहुत सरा भज़डम करते हैं लेकिन सारा का सारा energy या तो kinetic है या तो potential है movement के कारण जो energy आता है वो kinetic होता है और force के कारण जो energy आता है वो potential आता है तो potential energy जब तक अपना value बढ़ा कर यहां तक नहीं पहुंचाएगा reaction नहीं होगा और यहां तक value बढ़ाना है यानि कुसमें increment आना है activation energy का तो यह activation energy देगा कौन तो molecule का जो kinetic energy है वहां से हमको energy मिलता है यही reason है कि हम यहां पैसे भी लिख लेंगे कि fraction of total number of molecules having kinetic energy more than यह activation energy से ज्यादा और यहां पि तुम्हारा maximum equation काम आएगा क्योंकि maximum equation में याद करो हम kinetic energy जो molecule का velocity था u किसी particular velocity से कितना molecule travel कर रहा है वो निकालते थे तो किसी particular kinetic energy से कितना molecule travel करेगा अब OBM चाहे जो निकाल सकते हैं तो यहां पे Maxwell equation का थोड़ा सा इस्तेमाल आएगा हम इस factor को निकालने में Maxwell equation को use करेंगे ठीक है तो देखो क्या बोल सकते हो इस factor को इस factor को बोल सकते हो fraction of total number of effective collision effective collision का मतलब वो collision जिसमें हमारा product बन रहा है ठीक है चाहे बोल सकते हो कि fraction of total number of molecules सारे molecule का वो fraction जो अपना energy यह से बढ़ा सकता है ठीक है चाहे बोल सकते हो सारे molecule का वो fraction जिसका kinetic energy अक्टिवेशन अनर्जी से ज्याता है क्योंकि kinetic energy ही इस increment को देता है molecule जितना तेजी से दौरता हुआएगा उसका kinetic energy उतना ज्यादा और जितना जोर से दौरता हुआएगा और टकराएगा तो product बढ़ने के समावना उतनी ही ज्यादा क्योंकि kinetic energy अगर बहुत ज्यादा है तो वो आराम से potential में convert होगा और product हमारा बना देगा तो इतना से energy बढ़ना है यह से तो मानलो कि 10 से energy बढ़ना है और molecule का kinetic energy total 8 ही है तो वो तुमको कहां से दे पाएगा वो product भी बना पाएगा तो वही molecule तुमको 10 का activation energy देगा जिसका kinetic energy 10 चाहे 10 से ज्यादा हो इसलिए हम इस तरीके से भी इसको define कर रहे हैं ठीक है बच्चो यहां तक समन में आ गया अब देखो यह जो fraction है इस fraction को निकालने के लिए अब हम जाने वाले है मैक्सवेल के equation पे ठीक है इस graph पे हम फिर से आएंगे इसमें बताएंगे कि forward का क्या होता है backward का क्या होता है थर्ष्वल नर्जी क्या होता है सारा भी हम detail में देखेंगे अभी जो हम बता रहे हैं वो किसी भी काम का नहीं है केवल समझने का है जब काम कायेगा तो हम अप लोग को बता देंगे यह जो शुरू होगा तो यहां से सारा का सारा काम काना शुरू हो जाएगा तो इतना पहरे नोड़ कर लो देखो बचलो अब यहां से हीडिंग दे रहे हैं अब देखो यहां से काम काया है फ्राव Maxwell equation मैक्सवेल equation से याद करो चाहें revise कर लेना हमने graph बनाया था 1 by n dn by du का और यहां पहुँने लिया था u फिर हमने हाप kinetic energy बराबर हाप mu square लिख के तुम u को kinetic energy से replace कर सकते हो तो हम चाहें तो same graph बना सकते हैं kinetic energy के लिए और यहां पहाँ आ जाएगा dn by d kinetic energy जो है यह हमारा capital E से हम रिप्रेजन कर रहा है तो equation हमारा similar ही आता है वहाँ पहाँ हम कराये थे गैसे श्केट में उसको जाकर अगर देखोगे तो तुमको equation मिलेगा similar ही आता है और उसका भी graph यही होता है इसी तरह का Maxwell का जो U से related graph था और क्या बताये थे हम यह आपे कि अगर माल लो तुम कोई भी एक range ले लेते हो है ना U1 से लेके U2 तक तो U1 से U2 यह पीच में travel करने वाले molecule की संक्या इस area से हमको मिलता था तो बेल्कुल उसी प्रकार से माल लो यह है U1 और यह है U2 तो यह area आपको क्या देखा तो यह area जो है यह represent करता है fraction of number of molecules having kinetic energy ठीक है having kinetic energy between E1 and E2 ठीक है लेकिन हम किस चीज के तलास में हाप आया है हमें तो वो fraction निकालना है हमें fraction ही निकालना है लेकिन E1 से E2 के बीच का नहीं हमें fraction of molecules निकालना है जिसका energy चाहिए kinetic energy एक्टिवेशन energy से ज़्यादा है तो activation energy से ज्यादा है का मतलब हुआ च्चा activation energy और infinity के बीच का सारा molecule निकालना है तो यह काम करो मान लो activation energy यहाँ पे है ठीक है मालो activation energy यहां पर है, activation energy का अभी हम कुछ दर बार definition मिली करेंगे, ठीक है अभी हम तुमको समझा चुके है अल्रेडी, जो हम समझाये थे उसी को हम defend करेंगे, मालो activation energy यहां है, तो activation energy से infinity के बीच में जितना भी molecule है इस kinetic energy का, वो सारा molecule हमको इस area से मिलेगा बच्चों, त यहां रिप्रेजेंट करता है, fraction of total number of molecules, ठीक है, fraction of total number of molecules having energy between, energy नहीं लिके, kinetic energy लिकमा, having kinetic energy between EA to infinity, चाहे बोल सकते हो, more than activation energy, और area कैसे निकालते हैं, जो भी इसका function आया था, गैसे state में उसको हम integrate कर देंगे, यह से लेकर infinity तर, तो जो आप integrate करोगे, तो यह value आपका आ जाएगा, e to the power minus EA by RT के बराबर, ठीक है, यह हमारा important है, यानि e to the power minus EA by RT को हम क्या बोल सकते हैं, fraction of total number of effective collision, चाहे fraction of number of molecules having energy in excess of EA, चाहे बोल सकते हैं, fraction of total number of molecules having kinetic energy more than activation energy, यह तीनों च सकते हैं, जो कि अभी हम लिखवाये थे, यह हमारा F के बराबर है, तो F में जो जो चीज़ हम लिखे थे, वो सारा का सारा, इसी के बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है, तो यह बहुत काम का है, यह important है, यह याद रखना, ठीक है, नैटसल से एक और चीज़ म उठा रहा है यह temperature increases, जगर temperature बढ़ता है, तो यह आपको रहा क्या होता था, temperature बढ़ने पर ग्राफ आगे भारता था, और इसका पीक नीचे जाता था, यहाँ भी बही चीज़ होगा, मालों यह ग्राफ है, और दूसरा ग्राफ ही है, तो यह T1 का होगा, और यह T2 का होगा, ठीक है, जहा kinetic energy है, यहाँ पर E हा गया, तो total area under the curve क्या होगा, curve के नीचे का सारा area, 0 से infinity के बीच का energy, तो 0 से infinity के बीच में तो सारा molecule आजाएगा, हर molecule का energy 0 से infinity के बीच में ही है, तो total area जो curve के नीचे का होता है, वो unity के बराबर होता है, ठीक है, टोटल एरिया अंडर दी कर्व इस कॉंस्टन एंड इक्वाल टू यूनिटी ठीक है और क्या लिक लोगे अगर हम टेंपरेचर को बढ़ाते हैं तो फ्रैक्शन अप नमबर अप मॉलेकुल्स हाविंग एनर्जी ये टू इन्फिनिटी वो हमारा इन्किरीस कर जाता है कैसे मामले अक्टिवेसन अनर्जी यहाँ पर था तो टीवन टेंपरेचर पे एरिया ये नीचे वाला आया और देखो टीटू टेंपरेचर पे ये उपर वाला ये इतना एडिजन अगर दिया आ रहा है तो लिए है टेंपरेचर बढ़ा होगे तो कायन्टिक अनर्जी बढ़एगा थी बाई टू के टी फारू Caitlin जो इसे शेट मे आया था उससे टेंपरेचर बढ़ा होगे छी अनर्जी और कायन्टिक अनर्जी बढ़एगा ठीक है, तो हम लिख सकते हैं, as temperature increases, fraction of molecules having kinetic energy more than Ea also increases, ठीक है, इसको निकालने का एक और तरीका, सिरे यही से देख लो, अगर temperature बढ़ेगा, तो temperature denominator में है, तो temperature बढ़ेगा, तो Ea by RT घटेगा, अगर Ea by RT घटेगा, तो minus Ea by RT बढ़ेगा, और minus Ea by RT अगर बढ़ेगा, तो यह पूरा का पूरा expression बढ़ेगा, ठीक है, और यह expression बढ़ेगा, तो fraction of molecule भी बढ़े जाएगा, ठीक है, ड़ल हो गया है नोड कर लो, तो आप देखो बच्चो, हमारा rate बढ़ाबर क्या आगया, rate बढ़ाबर आगया, Zab into Ea fraction था, अब हम इसे लिख सकते है, Zab into the power minus Ea by RT, जहाँ Zab का value कितना था, Zab था, Pi, Sigma Ab square, यह कितना है था, under root 8 KT by Pi Mu into Na star into Nba star, Na star Nba star कुसमें हम लिखे नहीं ते, लिख देना है यहाँ पे, Na star जो है, number of molecules of A per unit volume है, कहने का मतलब, अगर तुम इसको यह गैड्रो नमबर से डिवाइड कर दोगे, तो number of mole per unit volume, यानी concentration आ जाएगा, ठीक है, Nba star भी उसी तरह से, number of molecules of B per unit volume है, इसे भी अगर यह गैड्रो नमबर से डिवाइड कर दोगे, number of mole of B per unit volume, यानी concentration आ जाएगा, कहने का मतलब, यह दो से मिलेगा, total number of collision, यह total number of collision है, लेकिन सारे collision हमको product नहीं मिलेगा, तो हमने उस factor से गुना कर दिया, हमने उस factor से गुना कर दिया, जिस fraction of collision में हमको product मिल जाएगा, ठीक है, तो यह हो गया, fraction of total number of effective collision, तो तुमको लग रहा हो गया, कि हाँ, चलो, ठीक है, यहाँ से तो हमारा rate क्योंकि यही वो collision ऐसे product मिलेगा तो नहीं एक और चीज छूट रहा है माल नहीं यहां से hydrogen का molecule आया इका से hydrogen का molecule आया और दोनों आया और एसे touch होके निकल गया और एक हुआ जिसमें hidden collision हुआ चाहे माल लो NO2 का दो molecule टकराकर N2O4 बना रहा है तो N2O4 में दो nitrogen के बीच में bond बना होता है तो जब NO2 का molecule अधर से आया और NO2 इधर से आया nitrogen वाले end से nitrogen के end से टकराएगा तो product बन जाएगा लेकिन माल लो एक साइड से nitrogen आया दूसरे साइड से oxygen आया तब तो orientation यहां पे proper नहीं है कहने का मतलब कि अगर collision हो रहा है और molecule के पास energy भी काफी मात्रा में है उसके बावजूद product बनेगा इसका कोई guarantee नहीं है हो सकता है कि product अभी भी ना बने क्यूंकि जो molecule टकरा रहा है उसमे proper orientation नहीं है proper collision नहीं है अच्छे से collision नहीं हुआ है मालवेदर में ऐसे brush ऐसे चूक के चला गया तो collision तो हुआ लेकिन इसमें तुमको product मिलने वाला नहीं है ठीक है तो हमारा collision effective होना चाहिए proper orientation के साथ होना चाहिए अब तक हम मान के चल रहे थे कि सारा का सारा जो collision था वो properly oriented था ठीक हा In above we consider that all collisions are properly oriented ठीक हा लेकिन but if all collisions are properly not oriented अगर सारा का सारा collision बचो properly oriented नहीं है तो यहाँ पे हम एक probability factor introduce करते है P नाम का P क्या है तो P है P को हम बोलते है hysteric factor hysteric factor चाहे probability of orientation factor भी इसको बोलते है P क्या कलाता है hysteric factor चाहे probability of orientation factor होता है obvious है अगर यह probability है तो इसका value 1 से छोटा होगा हम बोल सकते है P का value 0 से बढ़ा होगा 1 से छोटा होगा वैसे 1 तो होता नहीं है फिर में 1 पे equality लगा रहे है क्यों यह जो equation तुम लिखे हो इसमें हमारा P बराबर 1 है P बराबर 1 का मतलब हुआ सारा का सारा collisions है वो properly oriented है ठीक है तो जो भी अब तक पड़े हो देखो उसका निचोड़ क्या है एक container है उसमें 1000 कॉलिजन हुआ क्या 1000 कॉलिजन प्रोड़क्ट बनेगा तुम बोलोगे नहीं उसी कॉलिजन प्रोड़क्ट बनेगा जिसमें energy हमारा kinetic energy हमारा activation energy से ज़्याद है ठीक है मान लो कि वह ऐसा molecule मात्र 25% है तो 1000 कॉलिजन हुआ उसमें 25% निकालोगे तो धाइसो आएगा तो तुम बोलोगे क्या धाइसो में product बनेगा तो तुम बोलोगे कि नहीं धाइसो में भी नहीं बनेगा धाइसो में भी उनहीं में product बनेगा जो properly oriented है जहां पर टक्र अच्छे से हो रहा है बढ़िया टक्कर हो रहा है, effective collision हो रहा है, तो यहाँ पे तुम क्याल होगे, यहाँ पे probability factor को हम introduce करेंगे, तो suppose करो 200 में, मातर 10% नी टक्कर ऐसा है, जो properly oriented है, इसका मतलब कि मातर 25 molecule टकराएगा, तब ही हमको product मिलने वाला है, ठीक है, तो हमारा rate बराबर क्या हो जाएगा, बच्चों, rate बराबर हो जाएगा, e times, zab e to the power minus ea by rt, आप समझों यहाँ पे क्या है, zab क्या है, total number of collision, यह क्या है, उन collision का वो percentage जिसका energy, जिसका kinetic energy activation नहीं से ज्यादा है, और यह क्या है, उन सारे टकर का वो factor जिसमें molecule properly oriented है, ठीक है, हम अपने level पे, है ना, हम अपने syllabus में probability factor, चाहिए steric factor को one लेकर चलते हैं, ठीक है, तो हम कितने, हम एक के वाल लिखता भी लिख दें, तो भी हमारा काम सल जाएगा, आग यह समझ में आते है, ठीक है, जेडे अबी को बोलते हैं, जेडे अबी आपको हम बताया थे, कि जेडे अबी कब आता है, Total number of collision per unit time per unit volume, और इसका नाम होता है, तो लेए लिख देता है, Total number of collision per unit time per unit volume, इसे हम बोलते हैं, क्लिवेंसी किसको बते है तो तो यानु उत्ट उत्यततम फ्रीक्वेयनसी में कितना क्विवेंट है यान्य इनडी कितना क्वि ready टाइम में हो रहे है बस एक्ष्रा यहां पर इन्जान डग गया ठिक बचो तो यह था तुम्हारा त्यरी अब तो मिलीट का वालुаз यहाँ पे साधी में लिख देना कि fraction of number of molecules which are properly oriented प में लिख देना P क्या रेप्रेजेंट करता है fraction of total number of collisions which are properly oriented तो revise करना है इससे इसे तो radical सवाला सकता है इस equation से यह उतना important नहीं है लेकिन फिर भी याद रखना कि ZAB जो है वो किसके proportional जा रहा है वो root T के proportional जा रहा है यादि temperature को बढ़ा होगे तो number of collision हमारा बढ़ेगा अगर temperature को 100 गुना से बढ़ा होगे तो number of collision 10 गुना से बढ़ जाएगा ठीक है यह याद रखना number of collision molecule के radius पर भी depend कर रहा है number of collision molar mass पर भी depend कर रहा है क्योंकि यह new जो था हमारा है यह reduced mass था और reduced mass कितना आया था m1 m2 बटा m1 plus m2 आ गया था ठीक है गोड़ को रहे है सर में अब रेडिंग में बच्चो बहुत important है बहुत आसान भी है activation energy ठीक है activation energy यह तो पहले हम इसका definition यहाँ लिखेंगे उपर में पहले तुम्हों समझाते हैं मांड हमारा reaction है एक्जो थर्मिक एक्जो थर्मिक रेक्शन है यह हो गया reaction coordinate और हम क्या बता हाई लेबल पर जाओ गया तो यहाँ पोडेंस energy निखा रहा है गा हमारे लेबल पर यहाँ पर एनर्जी लिखा रहता है रियाक्टेंट हमारा यहां पर हमाल लो यह हमारा reactant है reactant का energy इया हो गया अब तुमको product बनाना है तो तुम गर्म किया heat देना शुरू किया bond को तोडो पहले तो bond तूटा है तूटते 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 मैक्सिम पर चला गया यहाँ पर सारा bond तूट गया है अब के लेबल से निचे चला जाएगा यानि ग्राफ मारा कुछ ऐसे हो जाएगा सब्सक्राइब यह हो गया इनर्जी ओप्रोड़क्ट ठीक है बच्छों यह जो गैप होता है इसी को भोलते हैं डेल्टा एच जिसको तुम पढ़ते थे इंठाल पे अप्रेक्शन तो डेल्टा सब्सक्राइब उल्टा जाएगा यहां तक जाएगा तो यह जो गैप होता है इसे और अगर प्रोड़क्ट उल्टा जाएगा रीक्टेंट की ओर तो उल्टा जाने के लिए पहले यहां तक जाएगा तो यह जो gap होता है इसे हम बहुते हैं activation में जी हो backward reaction ठीक है अब देखो बचो इस पूरे activation जी हो backward reaction में से अगर forward को घटा दो गए तो यही gap बच रहा है जो कि delta h के बराबर है तो तुम चाहो तो delta h को और भी कुछ लिख सकते हो इन दोनों के difference के term में लेकिन यह negative है तो negative है तो यह बहुत important है याद रखना दिमेरकल वाला part अब तुम्हारा शुरू हो गया है ठीक है तो EF minus EAB हम लिखेंगे यहाँ पर यहाँ ता कर गया समझ में अब देखो यह जो gap है यह gap क्या कहलाता है activation energy तो हम इसको कैसे define करें तो हम बोलेंगे कि reactant का average energy होता है यह reactant का average energy हुआ तो हम average की बात कर रहे है तो product बनाने से पहले जो minimum energy चाये होता है overall यह minimum energy हो गया overall प्रूदक बनाने से पहले minimum energy चाये होता है वो energy और जो reactant का average energy है उसके बीच के gap को हम बोलते है एक्टिवेस्न अर्जी तिलर हो गया है यहां तब प्रोडक्त बनाने के लिए जो मीनिमम इनर्जी हमें चाहिए होता है वह एनर्जी और जो रियाक्टिंग का एवरेज इनर्जी है उन दोनों के विच के गैप को हम भोलते हैं एक्टिवेस्न अर्जी ठीक है तों क्या minimum energy required to form products and energy difference किसके किसके बीच का तो product बनाने के लिए minimum energy चाहिए यानि ये वाला और कौन सा और ये वाला and average energy of reactant molecules सही है बच्छो तो इसे हम बोलेंगे activation energy आप देखो तो activation energy जो है वो ये value नहीं है ये value तो 0 से होगा reactant और इस value के बीच का difference है तो ये value ये value जो होता है अगर 0 से देखोगे 0 से तो ये वो energy है जिसको cross करना पड़ेगा product बनाने के लिए यानि ये थर्षोड होगे आए तो इसे हम बोलते है थर्षोड energy जिरो से अगर इसका gap लोगे तो सपोज करो ये 10 है और ये 25 है तो activation energy कितना होगा तो तुम बोलोगे 25-10 यानि 15 होगा ठीक है ये किन अगर तुम से पुछा जाए थर्षोड energy कितना होगा तो तुम बोलोगे 25 होगा ये जो इसे क्या बोलते हैं इसे हम बोलते हैं चाहे हम इसे activated complex भी बोलते हैं और 0 से maxima के बीच का difference थर्षोड energy होता है ठीक है थर्षोड energy वह overall energy होता है जो मैं product बनाने के लिए चाहिए minimum और थर्षोड energy और reactant के energy के बीच का जो gap होता है उसे भी तुम activation energy बोल सकते हो ये activation energy आता कहां से है तो ये kinetic energy से आता है तो यह reason है इसका आप येका हो definition बोल सकते है activation energy is the minimum kinetic energy to form products minimum kinetic energy to form product product बढ़ाने के लिए जो कम से कम को kinetic energy चाहिए क्योंकि वही convert होता है active energy में चाहिए एक बात बताओ अगर ये exo का graph है तो क्या तुम इंडो का graph खुझ से की सकते हो ठीक है तो देखना ट्राइब करना है इंडो थर्मिक रेक्शन में डेल्टाइज क्या होता है positive और exo में डेल्टाइज क्या होता है negative तो यहां अगर आप फिचो गया तो यह फिर से हो गया reaction coordinate यहां पे लेरा हम अपने लिवल पर energy हमारा reactant सब्सक्राइज करो यह रहा energy दो गया अब energy release करेगा लेकिन इंडो है तो जितना लिया उससे कम release करेगा यानि product हमारा ऊपर ही रहा जाएगा यह हो गया product यह हो गया energy of reactant यह हो गया energy of product इस gap को फिर से हम क्या बोलेगे बच्चो delta H delta H ग्रावर product minus reactant का energy जो कि बरावर कितना आएगा तो को product इस पर ज्यादा है reactant कम है तो इस बार positive आएगा इसे क्या बोलेंगे ट्राइंसान श्रेट चाय activated complex यह हो जाएगा forward action का एक्टिवेश अनर्जी यह ग्याप हो जाएगा backward action का एक्टिवेश अनर्जी और एक्सीस से यहाँ तका जो distance होगा यह हो जाएगा थर्शोल इनर्जी अगर यहाँ पर भी तुम delta H को लिखोगे forward backward के term में तो देखो ध्यान से इस पूरे एनर्जी में से अगर इस छोटे वाली यह भी को घटा दें तो delta H बच जाएगा तो यहाँ भी अगर आप delta H लिखोगे तो यह इंपोर्टेंट हो गया क्यूंकि एक्टिवेश में भी यही एक्टिवेश अनर्जी और इंडो में भी सेम आय चलो अगला एडिंग दो बच्चो अरहनियस एक्वेशन आरहनियस एक्वेशन क्या होता है तो अरहनियस एक्वेशन होता है dependence of rate constant अभी हमने rate बराबर दिखता अब सेम एक्वेशन को हम rate constant के ले लाएंगे dependence of rate constant on temperature के साथ हम वेरियेशन देखने वाले है rate constant का ठीक है तो महां लोग फिर से अगर हम वही ले ले रियाक्शन a plus b बराबर product और यह elementary reaction है तो rate बराबर क्या आएगा k times concentration of a into concentration of b और अभी हमने rate बराबर निखाला था orientation factor into collision frequency into e to the bar minus e by rt यानि fraction of total number of effective collision इसका नाम Boltzman factor भी होता है नाम बतायते हैं चौक नाम बत कहीं दिया रहेगा तो इसको हम Boltzman factor b भी ही बोलते हैं तो देखो अब यहां से यहां से अगर k निकाल होगे तो k बराबरा जाएगा पी टाइमस ZAB divided by concentration of A into b e to the power minus e by rt हम क्या बोले थे कि हमारे level में P का value 1 होता है तो अगर हम P का value 1 कर दे तो यहां जाएगा ZAB by concentration of A into concentration of B into the power minus e by rt अब याप करो Z का जो एक्स्प्रेशन था उसमें तो concentration का टर्म आया ही था बस हमको यह गैटरो नमबर से डिवाइड करना था उसको तो अगर उसको गैटरो नमबर से डिवाइड कर दोगे जो की constant होता है तो यह concentration का टर्म कैंसल हो जाएगा तो इस पूरे को एक नया constant माल लिया जाता है concentration तो कट कट गया ना तो जो भी बचा वो temperature पर dependent होगा अगर temperature fix है gas भी A और भी reactant तुमारा fix ही है तो अगर temperature fix है तो हम इस पूरे को एक नया constant माल लेते हैं जिसका नाम होता है A तो यह equation हो जाएगा A बराबर minus EYRT तो यह हो गया बहुत ही important equation है यहाँ से आपका मेंपड़ाई शुरू होता है very very important तो किससे क्या बोल रहा है जेड़े भी का अभी पीछ है तो मगर equation देखोगे तो last में आ था a star into nba star na star को अगर यह गाटरो नमर से भाग देदो nba star को यह गाटरो नमर से भाग देदो जो की constant होता है तो तुम पूरे equation को भाग भी दो भूना भी करो तो भाग दोगे तो concentration मन जाएगा concentration concentration कर जाएगा करने का मतलब यह तर्म हमारा यह आगे वाला जो तर्म यह concentration के और डीपेंड नहीं करेगा simply यह number of collision हो गया simply इसी को हमने माल लिया a e to the power minus a by rt तो देखो द्यान से अगर हमा लोग काटते नहीं है और simply बोलते है कि a का concentration 1 molar है b का concentration भी 1 molar है अगर a के जगह पर 1 रग दे b के जगह पर 1 रग दे तो हमारा capital a zav के बराबर आ जाएगा zav क्या था number of collision per unit time per unit volume तो a को भी हम लोग अपने level पे same तरीके से define कर रहेते हैं हम बोल देते हैं कि a जो है वो number of collision है per unit time per unit volume तो बहुत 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 तुमको बुक में यह चीज लिखा हुआ मिलेगा तो वहां पे surprise मत हो जाना मान के चलना कि concentration को one one molar लेकर इस तरीके से define किया हुआ है ठीक है दोनों term interchangeable होता है वैसे भी proportionality पे हम काम करते हैं rate constant वगरा कुछ भी आता है तुम pressure से concentration में गया है चाहे किसी और variable में गया number of molecules में गया चाहे ATM में गया जो कि हम पहले class में देख रहते हैं कि rate of reaction को हम ATM में दिखा सकते हैं ATM per second में mol per second में mole per second में molecule per second में तो reality में हम तो proportionality पे काम कर रहे हैं तो अगर हम proportionality पे काम करें तो दोनों चीज़तों सेम हो जाएगा तो यह जो है बहुँ जगा पे ए को ही Z A भी बोला जाता है लेकिन actual में Z A और Z A भी और A जो है वो सेम नहीं होता है लेकिन हमारे level में मान के एकदम कभी भी true false में आ जाए सीधे इसको true लगाते ना बिल्कुल correct है इन fact जो हम लिखने जा रहे हैं वो हम Z को बोलते हैं लेकिन हमारे level पे हम Z को ही A बोल देते हैं ठीक है higher level पे जाओगे तो concentration को 1 रख के Z को यह बोला जाता है हमारे level पे सीधे बोल देते हैं concentration के बारे म total number of collisions per unit time per unit volume यानि हम इसे क्या बोल सकते हैं collision frequency भी है और क्या बोलते हैं इसका actual नाम जो बहुँ ज्यादा popular है वो क्या इस्तमाल होता है तो खुर exponential के आगे का factor है तो इसे बोलते हैं pre-exponential factor maximum सवाल में तुमको इसका नाम pre-exponential factor लिखावा मिलेगा और वही सही धान होता है collision frequency एक परकार का approximation है ठीक है लेकिन pre-exponential factor इसका real नाम है हम बोलेंगे A is called pre-exponential factor चाहे है इसे क्या बोलते है frequency factor क्यों बोलेंगे frequency factor क्योंकि number of collision का ये frequency बता रहा है ये यूनिट टाइम ही कितना collision हो रहा है ये बता रहा है frequency factor और क्या बोल सकते हैं because क्या रहनियस equation है तो हमी से हम रहनियस factor भी नोटे है ठीक है बच्चों नोट कर लें सारा तो मारा final equation क्या है ये बराबर A e to the power minus a by rt ठीक है A का unit क्या होगा unit of A होता है और unit time अगर दुनों साइड ln ले लेते हो तो ये बन जाएगा ln k बराबर ln a e to the power minus a by rt यानि ln a plus ln e to the power minus a by rt ln a power आगया जाएगा तो minus e by rt ln exponential का value 1 हो जाएगा तो ये हो गया ln a minus e by rt ऐसे तो हमारा number of collision temperature पर depend करता है लेकिन maximum सवाल में दे देगा कि ये हमारा temperature से independent है temperature change करने से pre exponential factor change नहीं कर रहा है ऐसा दिया हो रहेगा अब दिया हुआ है तो दिया हुआ है जो दिया हुआ हो लेकर हम चलेंगे तो ln k बराबर क्या आगया ln a minus e by rt आप यहां से देगो तो as temperature increases जैसे temperature अमारा increase करेगा तो temperature बढ़ाओगे तो e by rt घटेगा तो minus e by rt बढ़ेगा अगर temperature बढ़ाओगे तो e by rt घटेगा तो minus e by rt बढ़ेगा और minus e by rt बढ़ेगा तो ln k भी बढ़ेगा ln k बढ़ेगा और k बढ़ेगा तो rate constant बढ़ेगा तो इस equation से क्या आगया कि temperature के बढ़ने पर rate constant बढ़ता है बहुत important है लेकिन ऐसा हम केवल elementary reaction में बोलते हैं complex reaction में बढ़ भी सकता है घट भी सकता है जो की proof होगा बाद में देगो तो यह straight line का equation आगया बहुत important है याव रखना एलेन के y-axis पे y बराबर mx प्लस c तो 1 by t 1 by t का coefficient क्या है minus e by r यानि कि slope हो गया minus e by r यानि negative slope negative slope का मतलब हुआ graph हमारा कुछ आशा जाएगा अगर angle theta है slow बराबर आएगा tan theta और यह हो जाएगा minus e by r और intercept कितना है तो intercept है हमारा ln a के बराबर ठीक है अगर same graph तुम खीचो लेकिल log लेलो log k और यहाँ पे 1 by t है तो log k केटर में लिखोगे तो क्या आगा रेगो तो log k बराबर log a माइनस इसको लिखोगे 2.303 log k 2.303 log a और 2.303 से किनों का भाग दे तो इसका कट गया और यहाँ दीचे में आ जाएगा यादि में हो गया e upon 2.303 rt ग्राफ का नेचर सेन होगा बस value बराबर आ जाएगा minus e by 2.303 a जो के बराबर होगा तो एक्जाम में ध्यान से देना LNDI की log दिया है अगर ध्यान से नहीं देखोगे तो इस छोटे से गलती में तुम्हारा सारा मांस चला जाएगा यह कितना हो जाएगा बच्छो यह हो जाएगा log a के बराबर ठीक है बोल कर लूँ देखो जो यह सवाल तो बोल रहा है इने reaction carried out at 400 Kelvin 0.001% of total number of collisions are effective तो बोल रहा है यह कितना होगा तो क्या बोल रहा है कि इतना percent collision effective है तो उसी का fraction क्या हो जाएगा fraction of effective collision तो fraction कितने में निकालता है 1 में तो fraction हो जाएगा 0.001 upon 100 और fraction of total number of effective collision को हमने अभी निकाला था यहां maximum equation से की बराबर होता है e to the power minus e yrt बस इसको solve करो और यह निकाल लो तो यहां से क्या आ जाएगा e to the power minus e yrt यह हो गया 10 to the power minus 5 और यहां से यह बराबर आ गया तो यहां से यह बराबर आ गया 2.303 into 5 into rt अगर हमारा activation energy calorie में दिया है तो r को तुम calorie मिलोगे जूल में दिया है 8.314 लोगे temperature कितना है चार्सों केल मिलोगे निकाल रहा है तो अगला पर्लो पर फर्स्ट अडर रियक्शन करीड आउट अग्सटाइश डिग्री सी इफ इतना परसेंट अप्रेक्टेड मॉलीकूल्स आ इनक्टिवेटेट सेट सेम से बाल है वो परसेंटेज को हम इफेक्टिव नंबर अप कोलिजन भी बोलते हैं चाहिए ये भी बोलते हैं कि फ्रैक्शन अफ टोटल नमबर अफ मालिकूल्स इनक्टिवेटेटेड अश्टेट चाहिए इन एनर्जी इन एक्सेस ऑफ यह तो यहां भी हम डारेक्ट लिग सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं और ब्रैक्ट में आएगा लॉग इतना लॉग इतना को लिख सकते हो तो माइनस अठार है जो लॉग 3.8 बागी तुम्हारे सॉल्ट करने के उपर है इसको लॉग 3.8 निकाल के वैली पूट करो यहां से नेगेटिव आएगा नेगेटिव नेगेटिव कड़ियाएगा यहां से सॉल्ट करोगे तो आपका यह जो है वो निकल के चलाएगा ठीक 59 परशन सवाल वही से आता है ठीक है तुम मिलते हैं वेले गलास में